नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आज कोई राजनीतिक खबर लेकर नहीं आया हूं, आज एक ऐसी खबर लेकर आया हूं जिसको आप देखेंगे सुनेंगे तो आप रो पड़ेंगे, क्योंकि ये बेटी की कहानी है, उस बेटी की जिसने सपना देखा था अपना घर बसाने का, लेकिन घर बसने से पहले ही उजड़ता हुआ दिख रहा है। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि इसने शादी की थी एक आईएएस से। आईएएस से शादी करना किसी भी लड़की का सपना हो सकता है, लेकिन उसी आईएएस से शादी करके अब इनका जीवन कैसा बन गया है, कैसे इनका गृहस्थी नहीं बस पा रही है, उसके बारे में बातचीत करेंगे वत्सला जी। वत्सला जी, आप बताइए, आपने जब इतना पढ़ाई की है, आपने कितना स्टडी किया है, कहाँ कहाँ पढ़ाई की?
ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन की है दिल्ली से,
और फैशन डिजाइनिंग भी आपने की?
फैशन डिज़ाइनिंग की है दिल्ली से।
तो पढ़ने के बाद आपकी जब शादी हुई एक आईएएस अधिकारी से, तो कैसा, क्या सपना था आपका?
ये अपने पति के साथ रहने का, आईएएस की बात नहीं है, अपने पति से किसी की भी शादी होती है तो पति के साथ रहें, घर बसे और आगे लाइफ उसी के साथ एक पारिवारिक जीवन सेटल करने के लिए शादी किए थे।
हाँ, लेकिन ठीक है, फिर भी हर कोई चाहता है कि मेरा पति का शान हो, रुतबा हो, पावर हो, तो चाहता ही है कोई भी। शादी हुई तो आपने सोचा होगा ना कि बहुत अच्छा जीवन होगा, लेकिन शुरुआत कैसी हुई?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। कि शुरुआत शादी के पहले दिन से ही वो काफ़ी डराते थे हमें कि अ, मेरी, मैं तो जंगल में ही रहूँगा, यहाँ जंगल पहाड़ में हूँ- रहूँगा, तुम कैसे रह पाओगी, तुम कभी रही नहीं हो ऐसे माहौल में, अ, यहाँ आतंकवादियों के बीच में हमें, मुझे रहना पड़ेगा हमेशा, तुम यहाँ मत रहा करो मेरे साथ, तुम मतलब तुम रह नहीं पाओगी इस माहौल में, तुम एडजस्ट नहीं कर पाओगी, तुम मेरे घर भी एडजस्ट नहीं कर पाओगी, अ, तुम बहुत हाई फाई हो, मॉडर्न हो, तुम हमारे साथ रहने। तो हमारा कहना यही था कि नहीं, हमारी शादी हो गई है, यही हमारे, आप ही हमारे पति हैं और पति शादी के बाद सब कुछ है, अब तो वही मेरा सारा जो भी है। लेकिन यही मतलब उनका हमेशा रहा, हमेशा हमें भी डराते रहे और औरों को भी बोलते रहे कि नहीं ये मेरे साथ एडजस्ट नहीं, ठीक से रहती नहीं है।
लेकिन क्यों, क्यों नहीं एडजस्ट कर पाएगी, क्या उनका लगता था?
उनका यही कहना था कि मेरे को हमेशा मतलब कि जंगल में मेरी पोस्टिंग होगी, जंगल में रहना होगा और, अ, तुम ऐसे माहौल में रही नहीं हो, यही एक कारण था।
यानी शादी के पहले दिन से वो आपको डराने लगे थे?
जी जी जी, उनका हमेशा से यही कहना था कि तुम बहुत ही, अ, मॉडर्न हो, इंग्लिश बोलती हो, तुम कैसे रह पाओगी हमारे साथ।
आपने पूछा नहीं कि शादी के समय आपको नहीं पता था कि हम, हम पढ़े लिखे हैं?
जी, यही सवाल तो तब भी था और आज भी है कि शादी क्यों किए थे आप, कि अगर, अ, आपको पता नहीं था कि हमारी क्या पढ़ाई है या ब-, हम किस बैकग्राउंड को बिलोंग करते हैं। उनका ये भी कहना है, उनका हर जगह कहना होता है कि बहुत ही ज़्यादा हाई फाई है, बहुत ही ज़्यादा पैसे वाले घर से। तो जिस दिन शादी हुई थी उस दिन भी तो उनको पता था ना ये बात कि मैं इस बैकग्राउंड से बिलोंग करती हूँ।
आपको नहीं लगता है अब कि शादी करने का मकसद केवल पैसा ही था, बड़ा परिवार ही था, मतलब आपको रखना नहीं था?
जी ये वो जो हम, मुझे नहीं पता है।
वो जाने, लेकिन अब तो क्या लग रहा है आपको, अब क्या लग रहा है?
ये, ये लग पता नहीं क्या रहा है, पर आज भी अपने पति के साथ रहना चाहती हूँ, अपना पारिवारिक जीवन सेटल करना चाहती हूँ। और अगर उनको कोई लगती है मेरी तरफ से कोई गलतियाँ हुई हैं तो आज भी माफ़ी मांगना चाहती हूँ, और इससे ज़्यादा और कोई मेरी मंशा नहीं है।
यानी आप अब माफी मांगने को तैयार हैं, साथ रहना चाहते,
मैं माफ़ी मांग चुकी हूँ कई बारी उनसे, बहुत बार माफ़ी मांग चुकी हूँ, मांग रही हूँ, आज पूरी दुनिया के सामने माफ़ी मांग रही हूँ और मांगती रहूँगी। वो मेरे पति हैं और अगर उन्हें लगता है कोई, अगर किसी बात से बुरा लग गया हो मेरी ऐसी, तो मैं बार बार माफ़ी मांग रही हूँ।
लेकिन वो तो तलाक की अर्जी भी फाइल कर चुके हैं।
जी बिल्कुल, लेकिन हमारे देश में शादियाँ तो बार बार होती नहीं हैं। एक बार शादी हो गई और किस परिवार में नोकझोंक या लड़ाइयाँ नहीं होती हैं, इसका मतलब ये तो नहीं होता है कि हर घर टूट जाए, हर घर हर जगह तलाक हो जाए। तो तलाक तो कोई सोल्यूशन है ही नहीं।
आप उनसे बात करिए, आप City Post के जरिए उनसे बोलिए क्या कहना चाहती हैं, एकदम दिल की बात।
जी यही कहना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरी किसी भी बात का कोई भी अभी भी द्वेष है, मन में कुछ खटास है, तो उसको हटाइए। मैं आपकी अभी भी पत्नी हूँ, पत्नी समझिए और सारी चीज़ों को भूल कर एक नई शुरुआत करनी चाहिए और साथ रहकर इस रिश्ते को निभाना चाहिए।
लेकिन तो जो महिला आयोग में पुलिस में मामला गया हर जगह, उन्होंने कोई सीडी भी दिया है सबूत के तौर पर कि आप खुद चाहती थी तलाक, या
हर घर में बहुत तरह की बातें होती हैं, बहुत तरह का नोकझोंक होता है। अगर आप हर चीज़ दे के, रिकॉर्डिंग दे के अगर कोई कुछ बोलना चाहेंगे तो वो नहीं है। मैं आज भी रहना चाहती हूँ, रहना चाहती थी, और बस मेरा यही कहना है।
उनके परिवार से कैसा संबंध था आपका? परिवार से कोई शिकायत है?
जी मेरी परिवार से कोई शिकायत नहीं है।
उनके परिवार से आपको भी शिकायत नहीं है?
जी नहीं, कोई शिकायत नहीं है।
आप उम्मीद करती हैं कि वो,
बिल्कुल बिल्कुल उम्मीद करती हूँ, उनके माता-पिता बिल्कुल मेरे माता-पिता जैसे हैं और बिल्कुल उम्मीद करती हूँ कि वो समझें कि मैं भी उनकी बेटी जैसी हूँ और ये जो मेरे साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है और ये नहीं होना चाहिए।
आपको उनसे उम्मीद है कि वो रास्ते पर आ जाएंगे?
जी बिल्कुल, क्योंकि ब-, बिल्कुल उम्मीद है, मैं अभी भी उनकी पत्नी हूँ और साथ रहना चाहती हूँ।
तो आपने देखा, इस बेटी से ज़्यादा सवाल किया भी नहीं जा सकता है, क्योंकि हर सवाल का एक ही जवाब है कि मैं जिस समाज से बिलोंग करती हूँ वहाँ शादी केवल एक बार होती है। यानी परिवार, माता पिता के घर से बेटी की डोली निकलती है और अर्थी तो पति के घर से ही निकलती है। यानी यहाँ से ये जिंदा गई है डोली पर सवार होकर, लेकिन ये मरने के बाद ही अपने ससुराल से निकलना चाहती है, यानी जीते जी पति से अलग होना नहीं चाहती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि एक जिलाधिकारी जो बहुत ही जिम्मेवारी का पद है, आखिर इस तरह का कैसे कर सकता है अपनी पत्नी के साथ? जिलाधिकारी को हो सकता है अपनी पत्नी से कोई शिकायत हो, शिकवा हो, आ, हर आदमी को होता है पारिवारिक जीवन में, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि वो अपने पति को तलाक दे दे, उससे अपनी राह अलग कर ले। तो अभी भी उम्मीद है वत्सला को कि उनके पति रास्ते पर आएंगे, उनको अपनी भूल का एहसास होगा। ये नहीं कह रही हैं, ये तो मानती ही नहीं है कि उनसे कोई भूल हुई है। ये कह रही है कि हमसे अगर कोई भूल हुई हो तो क्षमा मांगती हूँ, माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन मुझे अपने साथ रहने का मौका दीजिए। ये बहुत बड़ी बात है कि बेटी तलाक नहीं चाहती है, अपने शादीशुदा जीवन को बचाना चाहती है, अपने पति के साथ रहना चाहती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि DM साहब को कब बुद्धि आएगी, कब सुधरेंगे और कब उनकी समझ में आएगी कि हमारी पत्नी है और उसे अपने घर लाना चाहिए। आपको हमारा ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो इसको दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और इस बेटी की लड़ाई में हिस्सेदार बनिए। नमस्कार।